दो लोग हैं, एक दूसरे के लिए सहृदयता रखते हैं, जाहिर है कि ये अच्छी बात है। हम्म लेकिन जब किसी का भला चाहते हो तो ये जिम्मेदारी आ जाती है ना कि पता भी हो कि भलाई किस चिड़िया का नाम है, नहीं तो चाहने भर से थोड़े ही होगा। हम्म बाहर गाड़ी खड़ी है मेरी, कुछ आवाज़ कर रही है, पता नहीं मैं वापस शहर तक ठीक ठाक पहुंचूंगा या नहीं। आप में से कितने लोग चाहते हैं कि मैं ठीक ठाक पहुंच जाऊं वापस? सब चाहते हैं। चाहने से क्या होगा? उस उसके इंजन का, उसकी प्रक्रिया प्रणालियों का कुछ पता भी तो होना चाहिए ना। या जाओगे और उसको फुसफुसाओगे कि देखो देखो ये हमारे बड़े प्यारे मित्र हैं, इनको सकुशल पहुंचा देना, तो पहुंचा देगी। चाहने से कुछ हो जाएगा क्या? तो ये बात सब चाहने वालों को समझनी चाहिए ना, चाहने भर से कुछ नहीं हो जाता। मन की जटिलताओं का, मन के खेलों का ज्ञान भी होना चाहिए, तभी दूसरे का भला कर पाओगे। नहीं तो बड़े अफसोस की बात हो जाती है कि लोग चाहते तो एक दूसरे का हित है, लेकिन अनजाने में अहित कर डालते हैं। अपने ही हित नहीं कर पाते लोग, दूसरे का हित कैसे करेंगे? हम्म देखो, ये जो आयोजित विवाह होता है, ये आम तौर पर घर वालों की माया से निकलता है, और जिसको प्रेम विवाह कहते हो वो पुरुष और स्त्री की आपसी माया से निकलता है। अब तुम्हें कौन सी माया चाहिए तुम चुन लो। एक विवाह वो होगा जिसमें घर वाले और बाकी सब रिश्तेदार मिल करके अपने हिसाब से तय करते हैं कि तुम्हें किसके साथ होना चाहिए, वहाँ उनका गणित चलता है। और एक दूसरा विवाह होता है जिसमें पुरुष स्त्री आपस में ही तय कर लेते हैं, वहाँ उनका गणित चलता है।
गणित लगाना आता किसी को नहीं है, तो अब तुम्हें किस तरीके से परीक्षा में फेल होना है गणित की, ये तुम चुन लो। हम्म? अरे जब प्रेम ही नहीं पता तो प्रेम विवाह कैसे कर डालोगे? और वैसे ही जो घर वाले उनसे पूछता हूं कि आयोजन शब्द का अर्थ पता है क्या? योजना माने क्या होता है? जब आप कहते हो अरेंज्ड मैरिज, तो कौन ये व्यवस्था करता है, अरेंजमेंट करता है, जानते भी हो? उसको नहीं समझा तो उसके द्वारा रची गई व्यवस्था पर भरोसा कैसे कर लिया? हम्म? व्यवस्थापक कौन है? ये जो पूरी विवाह की व्यवस्था को रच रहा है वो कौन है? वो भीतर बैठा मन है। वो कह रहा है इस तरह से लड़के की शादी करा देनी है, इस तरह लड़के की शादी, लड़की की शादी करा देनी है। हम्म? उसी ने तो सारी व्यवस्था रची है ना। उस व्यवस्थापक को हम समझते हैं क्या? उसको अगर हम समझ लें तो हम ये भी जान जाएंगे कि वो ये जो पूरी व्यवस्था रचता है, इसकी शादी यहाँ होनी चाहिए, इसकी शादी इस उम्र में होनी चाहिए, इसकी ठहर के करते हैं, इसकी शादी में ऐसा लेन देन हो जाए, तो फिर वो जो व्यवस्था रचता है वो सारी व्यवस्था भी हम जान जाएंगे कि कहाँ से आती है, क्यों आती है। हम्म? और वैसे ही जब लड़का लड़की आपस में कहते हैं कि हमें प्यार हो गया, तो हम पहले जान तो लें कि उनके लिए प्यार का अर्थ क्या है। जब हम समझ जाएंगे कि वो किस चीज़ को प्रेम बोलते हैं, तो फिर हम ये भी समझ जाएंगे कि वो किस चीज़ को प्रेम विवाह बोल रहे हैं। हम्म? तो ये कुदरती शब्द बड़ा झंझट का है। तुम कुदरती हटा के मायावी कर दो। हम्म? और माया तरह तरह की होती है, जिस रंग की चुननी है चुन लो। चाहो तो माता पिता की तरफ की माया चुन लो, मामा की तरफ की चुन लो, ताऊ की तरफ की चुन लो, हम्म? रिश्तेदारों की तरफ की चुन लो। कई बार घरों में पंडित वगैरह रिश्ते लेके आते हैं, उनकी माया चुन लो। और ये सब नहीं करना है, इंकलाबी आदमी हो तो अपनी व्यक्तिगत माया चुन लो। पर ले दे करके चुनते तो सभी माया ही हैं। जो prem का वास्तविक अर्थ नहीं समझा वो विवाह चाहे दूसरों के कहने पर करे और चाहे अपनी तथाकथित मर्जी से करे, उसने ले देकर चुनी तो माया ही है।
हम्म? हाँ, कुछ लोगों को इसमें बड़ा संतोष रहता है कि जब माया ही चुननी है तो दूसरों की दी हुई क्यों चुने, हम अपनी चुनेंगे। जब पिटना ही है तो कम से कम यह तो रहे कि अपनी ही चप्पल से पिटे, दूसरों का जूता काहे खाएँ। तो इस तरह की संतुष्टि चाहिए हो तो तुम कह लो कि प्रेम विवाह ज्यादा ऊँचा होता है। मुझसे पूछोगे मैं कहूँगा पीट तो दिए ही गए, ये जो गाल लाल हो रहा है उसकी लाली पर थोड़ी लिखा है कि चप्पल ताऊ जी की थी या तुम्हारी अपनी। हम्म, लाली तो लाली है, क्या उभर के आली है। अरे बात समझ में कुछ है? हम प्रेम समझने को तैयार नहीं होते, प्रेम विवाह करने को बड़े उतावले रहते हैं। मुझे बड़ा ताज्जुब होता है, एक से एक नमूने जिंदगी में जिन्हें कुछ नहीं समझ में आता, कुछ नहीं जानते, चौदह साल के होंगे, सोलह साल के होंगे, तभी से एक लफ्ज वो जान जाते हैं, क्या? प्यार। और ऐसे कभी सामने पड़े, मैं कहूं कि तुझे गणित नहीं आती, तुझे भूगोल नहीं आता, हम्म, तुझे यहां से लेके वहां तक सीधे चलना नहीं आता, तुझे किसी आदमी से दो बात करना नहीं आता, तुझे अपना गुस्सा संभालना नहीं आता, तुझे कहीं पर समय से पहुँचना नहीं आता, हम्म, तुझे इंसान बनना नहीं आता, तुझे प्रेम करना कहाँ से आ गया? या प्रेम ऐसी चीज है जिसको करने के लिए कोई पात्रता ही नहीं चाहिए। तो कहेंगे आचार्य प्रशांत तुम नहीं समझोगे, ये दिल की बात है, दिल की, तुम जैसे पत्थर दिल आदमी को नहीं समझ में आएगी। अरे किताबों से बाहर निकलो, बागीचों में उतरो, तितलियों के साथ खेलो, फिर तुम्हें पता चलेगा इश्क किसको कहते हैं। तुम्हारे जैसे पाषाण हृदय लोगों के लिए इश्क नहीं होता। हमसे पूछो ना, हम जानते हैं। कहते तुम कैसे जानते हो? बोले वो जब जुल्फें उड़ती हैं तो इश्क है। अच्छा, और ये बड़े से बड़ा अचंभा नहीं है दुनिया का कि हद दर्जे का नाकाबिल आदमी होगा जो कुछ नहीं कर सकता लेकिन प्यार जरूर करता है। कैसे भाई, कैसे कैसे? तो कहेंगे नहीं ऐसे थोड़ी होता है आचार्य जी, प्यार करने के लिए कोई योग्यता पात्रता थोड़ी चाहिए, कोई सर्टिफिकेट थोड़ी चाहिए। चाहिए भाई चाहिए। ये गलत लोगों ने तुम्हारे दिमाग में गलत शिक्षा भर दी है कि प्यार तो कुदरती होता है, कि प्यार तो प्राकृतिक होता है, कि प्यार करना तो जानवर भी जानते हैं। ये मूर्खता की बात है जो तुम्हें सिखा दी गई है। तुमसे बोल दिया गया है कि प्यार तो एक छोटे बच्चे से सीखो। ये पागलपन की बात है। छोटा बच्चा मोह जानता है, छोटा बच्चा ममता जानता है, छोटा बच्चा आसक्ति जानता है, प्रेम नहीं जानता। प्रेम सीखना पड़ता है। मनुष्य अकेला प्राणी है जो प्रेम जानता है। तुम बेकार की बात कर रहे हो अगर तुम कह रहे हो कि प्रेम तो जानवर भी समझते हैं। नहीं, जानवर प्रेम नहीं समझते, जानवर सुरक्षा समझते हैं। तुम कहोगे नहीं मेरे घर में मेरा टॉमी है, मुझसे बड़ा प्यार करता है, तुम उसे रोटी डालते हो इसलिए प्यार करता है। कुत्ता है इसलिए प्यार करता है। कुत्ते पहले भेड़िए हुआ करते थे, इंसान के साथ रहने लगे, उनके जीन्स ही ऐसे हो गए हैं कि अब उन्हें इंसान के साथ ही रहना है। वो तुम्हें देखेगा तो तुम हिलाएगा, क्योंकि प्रकृति ने उसे समझा दिया है कि उसकी जिंदगी ही इस बात पर निर्भर करती है कि मनुष्य उसे रोटी डालेगा या नहीं डालेगा। भेड़िया तुम्हें देख के तुम हिलाता है क्या? हम्म, और पड़ोसी का कुत्ता तुम्हें देख के प्यार से तुम्हारी गोद में आ जाता है क्या? तब तो भगते हो बहुत जोर से, तो बुलडॉग। अपने वाले कहते तो बहुत प्यारा है मेरा, आ जा। वो आ भी जाता, तुम्हारा मुंह चाटने लगता, कहता ये देखो जानवरों को प्रेम पता है। जानवर तुम्हारे पास इसलिए आता है क्योंकि प्रकृति उससे ऐसा करवाती है। उस चीज में भी सौंदर्य है, मैं मना नहीं कर रहा हूं। हम्म, चिड़िया का एक जोड़ा साथ बैठा हुआ है, हम्म, आवाजें कर रहा है और उसकी आवाजें गीत जैसी सुनाई पड़ रही हैं, उसमें सुंदरता है, निश्चित रूप से है, पर वो प्रेम नहीं है। प्रेम तो मूलतः आध्यात्मिक होता है। प्रेम करने की योग्यता तो सिर्फ उसकी है जो मन को समझ गया हो, जो मन की बेचैनी को जान गया हो। मन की बेचैनी का चैन के प्रति खिंचाव ही प्रेम है, इसके अलावा प्रेम की कोई परिभाषा नहीं। आचार्य जी ये देखिए गलती कर गए ना, आपने प्रेम की परिभाषा दे दी। अरे हमसे पूछिए ना, हम आठवीं क्लास के लौंडे हैं, लेकिन हम आपको बताए देते हैं कि इश्क वो है जिसे लफ्जों में बयां नहीं किया जा सकता। और ये हमें फिल्मों ने और शायरों ने बताया है। तुम भी मूर्ख, तुम्हारी फिल्में भी मूर्ख, तुम्हारे शायर भी मूर्ख। बेचैन हो ना, चैन मांग रहे हो ना, मन पर यही जो लगातार आकर्षण छाया हुआ है कि कहीं पहुंचकर शांति मिल जाए, इसको ही प्रेम कहते हैं। तो प्रेम सार्थक तब हुआ जब आप उस दिशा जाएं जहां वास्तव में शांति मिलती हो। हम्म लेकिन प्रकृति और जो प्राकृतिक खिंचाव होता है, जिसको आप प्राकृतिक प्रेम बोल देते हैं, उसका ऐसा कोई इरादा नहीं होता कि आपको शांति मिले। अंतर समझना। प्राकृतिक खिंचाव का नतीजा सिर्फ एक हो सकता है, संतान, और आध्यात्मिक खिंचाव का नतीजा होती है शांति। इसीलिए प्राकृतिक खिंचाव सदा पुरुष का स्त्री से, स्त्री का पुरुष से होता है, कुछ अपवादों को छोड़ दे तो, क्योंकि प्राकृतिक खिंचाव है ही इसीलिए कि या तो रोटी मिल जाए, हम्म, या घर मिल जाए, सुरक्षा मिल जाए, या सेक्स मिल जाए, संतान पैदा हो जाए। प्राकृतिक खिंचाव इन वजहों से होता है। आध्यात्मिक खिंचाव किस लिए होता है? उसकी सिर्फ एक वजह होती है, शांति मिल जाए। बात समझ में आ रही है? तो जिसको कह देते हो ना कि अरे मैं तो कुदरती तौर पर उसकी ओर आकर्षित हूं, या कि देखो प्रेम तो प्राकृतिक होता है, सब जीवों में होता है, वो जो प्रेम है वो प्रेम की बड़ी छोटी परिभाषा है। छोटी भी नहीं, मैं उसको गलत परिभाषा बोलता हूं, उसे प्रेम कहना ही नहीं चाहिए। हम्म, वो बस ऐसे ही है, कुछ नहीं। तो प्रेम करने के लिए पात्रता चाहिए, प्रेम करने के लिए ऐसी आंखें चाहिए जो दूसरे को कम और खुद को ज्यादा देखें। तुम्हारी आंखें जाकर के दूसरे से ही चिपक गई हैं तो ये प्रेम की निशानी नहीं है, ये तुम्हारे पशु होने की निशानी है। पशु के पास कोई पात्रता नहीं होती, उसके पास काबिलियत ही नहीं कि वो खुद को देख सके कि मेरे भीतर चल क्या रहा है, इस खोपड़ी में चल क्या रहा है। वास्तव में इंसान होने की विशिष्टता यह है कि तुम खुद को देख सकते हो, समझ सकते हो। जब तुम खुद को देखोगे, जब तुम्हें अपने भीतर की गड़बड़ का कारण समझ में आएगा, जब तुम्हें अपनी बेचैनी का सबब समझ में आएगा, तभी तो तुम खिंचोगे ना समाधान की ओर और चैन की ओर। समाधान की ओर खींचना, चैन की ओर बढ़ना, ये प्रेम है। हम्म?